Welcome dear student to the online classes of SardarVallabhbhaiPatel EnglishMedium School Yawal. My name is Suvarna Patil. Today we are going to learn standard second और सब्जेक्ट है हिंदी। हम आज फिर से देखेंगे ई का अभ्यास। देखो, हाथी, उसे हम कहते हैं E L E P H A N T elephant. उसके बाद मछली यानी फिश, माली यानी गार्डनर और परी यानी जो राजकुमारी होती है। देखो यहाँ पे जो शब्द दिए हैं उसका जो प्रोनाउंसिएशन है वह ई की तरह होता है, यानी ये जो शब्द है यह ई से, ई स्वर से बने हैं। ठीक है, हम अभी देखते हैं। चाची खीर मीठी बनानी है। देखो चाची को क्या कहा है, चाची जो खीर है वह बहुत मीठी बनानी है। रानी की दादी कहानी सुनाती है। जो रानी नाम की लड़की है उसकी दादी क्या कहती है, क्या सुनाती है, कहानियाँ सुनाती है। नीरज झील से मछली ला। नीरज नाम का लड़का है, उसे क्या कहा जा रहा है कि मछली लेकर आ। रीता दही लाकर खा। माली पीली शीशी लाया। और जो रीता है उसे क्या कहा है, दही लाकर रखने को कहा है। और जो माली है उसे पीली शीशी लाने को कहा है। देखो ये जो लेसन है, ये जो वाक्य है, ये क्या है, सब ई स्वर से बने हैं। इसमें किसका प्रोनाउंसिएशन है, ई, यानी कि ईख। उसके बाद ई से ईसाई, ई से ईट और ई से ईद। फॉर एग्जाम्पल जैसे चीता। देखो चीता नाम जो शब्द है बच्चों, उसमें भी जो प्रोनाउंसिएशन है वो किसका आता है, ई का, यानी चीता। उसके बाद तीर, ये जो वर्ड्स है उसे भी ती, यानी ती के बाद किसका उच्चारण आपको सुनाई देता है, ई का, यानी तीर। उसके बाद खीर, जीप, गाड़ी, इसमें भी जो वाक्य शब्द बने हैं वह ई स्वर से बने हैं। इस प्रकार ये जो सब वाक्य है ये किससे बने हैं, ई स्वर से बने हैं। हर एक शब्द में चाची, मीठी, इसके बाद का जो प्रोनाउंसिएशन है वह किस कैसा सुनाई देता है, हमें ई स्वरूप का सुनाई देता है। और इसे इसलिए इसे क्या कहते हैं, ई का अभ्यास, क्योंकि इसमें पूरा प्रोनाउंसिएशन है वह ओनली वन ई का है। इसी से, इसी से हम इसे कहते हैं ई स्वर से बने वाक्य, नहीं तो ई स्वर से बने शब्द। ठीक है, thank you friends, like and subscribe our channel.